हेलो फ्रेंड तो आज हम लोग आये हैं दुभाया डेम तो आपको दिखाएंगे इसका जो भ्यू है किस परकार से हैं तो देखिए अपर धान लगाया हुआ है थोड़ा सा जगा है वहाँ पर पूरा जो देख रहा है आपको पूरा ही पानी की पानी दिखता है जहां तक दे नजर में तो बहुत कुपसूरत है यहां पर पूरा सांध महाल रहता है अराम साद भी पिकनिक मान आने के लिए आ सकते हैं आप लोग मलब ज्यादा चाहल बाहल नहीं है बेड़ भार रहता है पिकनिक के टाइम में लेकिन सांधी बहुत हैं आपर रोड से बहुत ही दूर में है इसलिए तो चलिए एक नजर देखते हैं इसमें बांधा हुआ इस साइड है बैक साइड में पूरा गोलाई में बांधा हुआ है तो बहुत है अच्छा नजर रापता है देखने पर उसको भी दिखाते हैं आपको तो हम लोग जा रहे हैं उधर ठीक है तो यह रहा देखे पूरा गोल ऐसा बांधा हुआ है तो वही जो है यहां से देखने पर बहुत खुब्सूरत लगता है और इसका जो गहराई है यहां पर पानी पार होता है बारिस के दिन में बहुत ज्यादा पानी रहता है तो यहा झारा है अगर खाई की तरह है अगर गिरने से बचना मुस्किल है हमको लगता है तो बहुत सुंदर जगा है और देखने के लिए देखने लाइक है ग urban II आयग है और पिकनिक के लिए बहुत अच्छा जगा से घुठा । चली हरो इसका जो पिछला हिससा यह है अगला लि और दिखाते हैं कि परकार से आगे का जो बांधा हुआ है पूरी तरह से डेम को तो कैसा है वो देखते हैं हम हम लोग जा रहे हैं तो यहां पर क्या बहुत लेंगे वाटर शप्लाई कर जो टैंक लगा हुआ है तो हम लोग अभी जा रहे हैं उपर और दिखाएं कि आपको इसे रास्ता थोड़ा सा खराब है लेकिन जाने लएक है आप इधार नली पानी का जो नली है सिंचाई के लिए बनाया हुआ है तो वहाँ पर अधवी लोग नहाते दोहाते वे जो लोकल से यहाँ पर लोग नहा जगह है पिकनिक वगएर आने के लिए गूबने के लिए अच्छा जगह है तो हम लोग पहुंच रहे हैं अब सिधा उपर चाड़के दिखाते हैं तो देखिए उपर का जो व्यू है उपर बांधा है तो क् espaço कर देख रहे हैं कि पुरा जीन टाइप का जीलर हूंकरना क को सब्सक्राएं में और ऐससे थे मधाल बांधा new का तो बहुततमा पानी है यहां पर और नहीं घी कर रहा है वहां पर में चछिली पालन भी जो ही है देख लिजे कर दो